अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सोहेब, हाज़िर हूँ एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज की हमारी वीडियो है कि घर बनाना कैसे स्टार्ट करते हैं। हमने ये एक न्यू साइट स्टार्ट की है दस मरला की। तो आज की वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे कि घर बनाना कैसे शुरू किया जाता है, डिफरेंट स्टेप्स में कि आप लोग अपने घर को कैसे कंप्लीट करते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लोग अपनी रिक्वायरमेंट्स के मुताबिक प्लाट ख़रीदते हैं। प्लाट ख़रीदने के बाद अगला मरहला होता है नक्शे का। नक्शा पास वगैरह करवाने के बाद अपनी रिक्वायरमेंट्स आप लोग आर्किटेक्ट को बताते हैं और उसके मुताबिक आप लोगों को वो नक्शा प्रोवाइड करता है। नक्शा वगैरह पास होने के बाद आप लोगों का जो अगला मरहला होता है वो आप लोगों का ठेकेदार का चुनाव होता है। किसी भी ठेकेदार का चुनाव घर बनाने के लिए बहुत ही अहम चीज़ समझा जाता है, क्योंकि उसने घर को कंप्लीट करना होता है। अच्छा ठेकेदार मिल जाए तो आप लोगों का जो घर है वो बड़ी आसानी के साथ पाया तकमील तक पहुंच जाता है। अगर आप लोगों का ठेकेदार अच्छा ना हो तो आप लोगों को काफ़ी सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो ठेकेदार का चुनाव करने के बाद इस पर एक अलग से वीडियो बनाएंगे कि आप लोग ठेकेदार का चुनाव कैसे कर सकते हैं। ठेकेदार का चुनाव करने के बाद आप लोग उससे कॉन्ट्रैक्ट वगैरह अपना साइन कर लेते हैं कि विद मटेरियल करना है या लेबर रेट पे करना है। अगर आप लोग ठेकेदार से काम नहीं करवा रहे, ख़ुद करवाना चाहते हैं, तो अगर आप लोगों का एक्सपीरियंस है कंस्ट्रक्शन का, आप ख़ुद वहाँ पे टाइम दे सकते हैं काम करवाने के लिए, मटेरियल प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर आप लोग वहाँ बैठ के मिस्त्रियों से काम करवा सकते हैं, आप लोगों का एक्सपीरियंस है, तो आप लोग फिर ख़ुद काम करवाएं। अगर आप लोगों का कंस्ट्रक्शन का बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं तो आप बिल्कुल भी ख़ुद काम ना करवाइएगा, आप लोगों को नुकसान हो सकता है, आप लोगों का जो काम है वो ख़राब हो सकता है। तो अगर आप लोगों का कंस्ट्रक्शन का एक्सपीरियंस नहीं है तो आप लोग किसी ठेकेदार से काम करवाएं, चाहे आप मटेरियल उसको ख़ुद दे दें, चाहे आप विद मटेरियल कर लें, ये आपके डिपेंड करता है कि आप लोग किस किस तरह काम करवाना चाहते हैं। तो ठेकेदार के चुनाव के बाद आप लोग उससे कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं और फिर वो आप लोगों का जो अगला मरहला होता है वो सबसे पहले बुनियादों की खुदाई होता है। बुनियादों का लेआउट करने के बाद बुनियादों की खुदाई जैसा कि हम लोगों ने कंप्लीट कर ली है। खुदाई कंप्लीट होने के बाद खुदाई होने के दौरान दौरान आप लोग अपना जो बुनियादों तक का मटेरियल होता है, ईंटें वगैरह, इसके अलावा रोड़ी है, रेत है, डीपीसी के लिए आप लोगों की बजरी है, वो आप बुनियादों की खुदाई होने के दौरान दौरान जमा कर लें। इसकी के दौरान आप लोग अपना पानी का कनेक्शन, इलेक्ट्रिसिटी का कनेक्शन वगैरह वो भी लगवा लें, ताकि ड्यूरिंग कंस्ट्रक्शन किसी भी परेशानी का सामना ना करना पड़े। खुदाई करने के बाद आप लोग उसमें आ, सबसे पहले रोड़ी डालने से पहले आप लोग टर्माइट प्रूफिंग यानी कि टर्माइट का जो स्प्रे है दीमक को बचाने के लिए घर को, वो आप लोग बुनियादों में ज़रूर करवा लें। बुनियादों में भी एक आप लोग एप्लीकेशन करवाते हैं और दूसरी एप्लीकेशन आप लोग फ़र्श कच्चे होने के दौरान करवाते हैं। तो इस तरह आप लोगों ने बुनियादों में टर्माइट स्प्रे ज़रूर करवा लेना है। स्प्रे करने के बाद आप लोग अपनी बुनियाद की जो बेस है वो तैयार करवाते हैं। बुनियादों में रोड़ी डाली जाती है। रोड़ी डालने के बाद ऊपर मसाला डाल के आप लोग कंपैक्टर चलाते हैं और इस तरह आप लोगों की जो बुनियाद की बेस है वो तैयार हो जाती है। बुनियाद की बेस तैयार करने के बाद आप लोग फर्दर अपना जो ब्रिक वर्क है, ईंटों का काम वो स्टार्ट करते हैं। बुनियादों की चुनाई मुकम्मल होने के बाद आप लोग उसमें घस्सों की फिलिंग करते हैं। फिलिंग होने के दौरान आप लोग दो से तीन लग दिन लग जाते हैं आप लोगों की घस्सों की फिलिंग होने के। तो इन्हीं दिनों के दौरान आप लोगों ने अपना जो ग्राउंड फ्लोर का मटेरियल है, ईंटें, बजरी, सीमेंट वगैरह, वो आप लोगों ने जमा कर लेना है ताकि फिलिंग होने के दौरान फौरी बाद आप लोगों का जो ग्राउंड फ्लोर का ब्रिक वर्क है वो स्टार्ट हो जाए। तो इस तरह आप लोगों ने सारे स्टेप्स को फॉलो करना है। अगर आप लोग ख़ुद काम करवा रहे हैं तो वो एक अलग टॉपिक है। अगर आप लोग किसी ठेकेदार से काम करवा रहे हैं तो ये सारी ज़िम्मेदारी आप लोगों की ठेकेदार की होती है। आप लोग वक्फे वक्फे से अपने काम को चेक करते रहें कि आप लोगों का काम ठीक हो रहा है या नहीं हो रहा। ठेकेदार जो जिस तरीके से आप लोगों ने उससे एग्रीमेंट किया है उस तरह काम कर रहा है या नहीं कर रहा। तो इस तरह आप लोगों ने काम करवाना है। इंशाल्लाह किसी दिन डिटेल के साथ इस पर वीडियो बनाएंगे। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप लाहौर में हमसे घर बनाना चाहते हैं तो आप हमसे राब्ता कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।